नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे तरीके जिनको आप अपनी study लाइफ में फॉलो करके अपनी study को काफ़ी बेहतर बना सकते हैं। और कहीं ना कहीं ये तरीके वो स्टूडेंट भी फॉलो करते हैं जो आपकी क्लास में, स्कूल में टॉपर होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक नंबर पर आती है कि आप क्या पढ़ते हैं। मतलब आप जब भी पढ़ते हैं तो एक प्लानिंग कीजिए कि मान लीजिए आपको फिजिक्स पढ़नी है, उस बुक में से कितने टॉपिक ऐसे हैं जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। आप उन टॉपिकों को एक एक दिन में, दो दिन में, तीन तीन दिन में ऐसे क्लियर कीजिए। फिर उस टॉपिक को लीजिए, उस टॉपिक में ऐसे कौन से क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, उन क्वेश्चन पर फोकस कीजिए। तो ये काफ़ी बेटर है कि आपको पढ़ना है लेकिन एक प्लानिंग के साथ पढ़ना है। ऐसा नहीं कि आप पढ़ने बैठे और एक बुक ले ली और लग गई, नहीं, उसमें अपना टाइम अधिक वेस्ट होता है। तो आप इम्पोर्टेंट पर ज़्यादा फोकस कीजिए। सेकंड पॉइंट जो हमारा है वो है कि आप कैसे पढ़ते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप फर्श पर बैठकर पढ़ते हैं, कुर्सी टेबल पर पढ़ते हैं या फिर आप लेट कर पढ़ते हैं। कई स्टूडेंट की आदत होती है कि वो लेट कर पढ़ते हैं। लेट कर पढ़ने से हमें नींद आलस्य बहुत ही जल्दी आता है, तो इसीलिए हमें लेट कर नहीं पढ़ना है। ज़्यादा करके हमें कुर्सी टेबल का इस्तेमाल अधिक करना है। इससे क्या होता है, हमें आलस्य नहीं आता है और हम जो भी पढ़ते हैं वो आसानी से याद भी होता है। इसमें एक चीज़ आप बहुत ही इम्पोर्टेंट आप ज़रूर ऐड कीजिए कि इसमें आप खाना खाने के बाद मत पढ़िए, खाना खाने से पहले पढ़िए। खाना खाने के बाद हमें नींद बहुत जल्दी आती है। थर्ड पॉइंट जो हमारा आता है वो आता है टाइम। जी हाँ दोस्तों, study में टाइम बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आप कब पढ़ते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेकिन इसमें मैं आपको कुछ नहीं कह सकता, आप अपनी दिनचर्या, अपनी आदत के हिसाब से इसे मैनेज कीजिए। लेकिन जहाँ तक हो सके मॉर्निंग में पढ़ना काफ़ी बेटर होता है। तो आप जहाँ तक हो सके सुबह जल्दी उठकर पढ़ने की कोशिश कीजिए। तो आपको जिस टाइम पढ़ना पसंद है आप उसी टाइम पढ़िए।
दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है वो है समझ कर, बोल कर और लिख कर पढ़ना बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप जो भी पढ़ते हैं उसको समझ लेते हैं तो वो आपके लिए वास्तव में आसान हो जाता है। और जो आप पढ़ते हैं उसको बोलिए, बोलने से क्या होता है, आप बोरिंग कम होते हैं और आपको याद अधिक रहता है। आप कई देर तक पढ़ सकते हैं, आपका ध्यान कम भटकता है। और जो भी पढ़ते हैं उसको लिखिए, लिखने से क्या होता है, हमारा ध्यान नहीं भटकता है। हम जो भी लिखते हैं उसको देख देख करके लिखते हैं और देख देख के लिखने से हमारा ध्यान इधर उधर बहुत ही कम जाता है। तो जहाँ तक हो सके आप इस फॉर्मूले को अधिक से अधिक अपनी study में उतारने का प्रयास कीजिए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। और कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको smart study skills, motivation video और एजुकेशन न्यूज़ से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। जय हिंद, जय भारत।